बिस्मिल्लाहिरुह्मानियुरहीम, असलामु आलेकुम, दोस्तों मेरा नाम है उमर राजबूत और आप देख रहे हैं पाक स्पोर्ट्स बहुत सारे दोस्त इंस्टाग्राम पर मेस्जिस कर रहे थे और कमेंट्स भी कर रहे थे कि उमर भाई प्लीज मोईन खान क्रिकिट अकैडमी कराची पर एक वीडियो बना दें इसमें हम किस तरह से अडमिशन ले सकते हैं और इस क्रिकिट अकैडमी की फीज कितनी है तो आज की वीडियो में आपको मुकमल डिटेल देने वाला हम वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिगा अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा क्योंकि यहां पर आपको क्रिकिट से रिलेटिड इन्फामेटी वीडियो मिलती रहती हैं तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किये आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं देखें दोस्तों सबसे पहले तो आपको मौहिन खान क्रिकिट अकेडमी में एडमिशन लेने के लिए आपके पास बे फॉर्म होना चाहिए या फिर आईडी कार्ड होना चाहिए साथ में फादर किसी एन आई सी की कॉपी होनी चाहिए और अगर आप इस academy में admission लेना चाहते हैं तो आपको अपने father के साथ यहाँ पर जाना पड़ेगा अगर आपकी age under 16 से कम है अगर आपकी age under 19 है, under 16 से plus है, 18 साल से plus है तो आप अकेले जाकर भी इस academy में admission ले सकते हैं तो यहाँ पर अगर हम बात करें इसकी fees details की तो यहाँ पर जो आपसे सबसे पहले admission fees ली जाती है वो है 10,000 रुपे admission fees है और उसके अलावा यहाँ पर आपको security deposit जमा करवाना पड़ता है 12,000 रुपे यानि के 10 और 12 पहले माईने में 22,000 रुपे आपके यह हो गए और उसके बाद अगर हम monthly fees की बात करें तो यहाँ पर 6,000 रुपे आपको monthly fees पे करनी पड़ती है जो आपको हर महीने करनी पड़ेगी यानि के पहले महीने में आपको यहाँ पर 28,000 रुपे जमा करवाने है उसके बाद जो next month होगा उसमें आपको सिर्फ 6,000 रुपे हर महीने पे करने है अगर हम इस academy में hostels की बात करें क्या यह academy हमें hostels भी provide करती है या नहीं करती तो यहाँ पर मैं आपसे कहूँगा कि इस academy में आपको hostels provide नहीं किये जाते अगर आप किसी और city से आकर यहाँ पर admission लेते हैं तो आपको hostel का इंतजाम खुद करना पड़ेगा academy के hostels यहाँ पर नहीं है सो दोस्तो यहाँ पर fees details आपको एक दफ़ो और बता देता हूँ पहले महीने आपने 10,000 रुपे जमा करवाने है admission fees और उसके साथ आपको security deposit 12,000 रुपे जमा करवाना है और 6,000 रुपे यहाँ पर monthly fees जो आपको पहले महीने में advance जमा करवानी है यानि कि 28,000 रुपे total आपको यहाँ पर देने हैं आपको एक form दिया जाएगा वो आपने fill करना है और सारे documents उसके साथ आपने attach कर देने हैं और वो form जमा करवा देना है और फिर next month से सिर्फ आपको 6,000 रुपे ही यहाँ पर pay करने है तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपके लिए informative रही होगी वीडियो गर अच्छी लेगी तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजेगा चैनल पर नए है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो पर दो मैं आद रखिएगा अला लिगेवा